नमस्कार आपका स्वागत है दोस्तों आज एक आपके लिए ज्ञानवर्धक और एक प्रेनादायक कहानी लेकर आये हैं दोस्तों इन पाँच प्रकार की स्त्रियों पर कभी भी भूल कर भरोसा मत करना अन्यथा बहुत बढ़ी मुसीबत में पढ़ जाओगे इस एक कहानी में आप लोगों को ये सीखने को मिलेगा कि कभी भी इन पाँच प्रकार की स्त्रियों पर भरोसा नहीं करना चाहिए और जो मनुष्य इन पाँच प्रकार के स्त्रियों पर आखे बंद करकर भरोसा करता है हमेशा अपने जीवन में दुखी और गरीब रहता है साथ ही हजारों प्रकार की मुसीबतों को जहलता है तो दोस्तों इसी प्रकार से आज के इस कहानी में हम सभी जान लेंगे कि इन पाँच प्रकार की स्त्रियों पर भूल कर भी भरोसा नहीं करें अन्यथा मुसीबत में पढ़ जाओ दोस्तों प्राचीन समय की बात है एक नगर में एक गरीब अंगद नाम का साधू रहा करता था गरीब साधू अंगद अपने घर में अपनी पत्नी मंगला के साथ रहता था परंतु साधु अंगद अपने घर में आर्थिक तंगी से बहुत परेशान था वह इतना गरीब था कि उसके घर में अनाज का एक भी दाना बचा नहीं और कई दिनों तक तो साधु अंगद और साधु की पतनी मंगला दोनों को ही भूखा सोना पड़ता था दोस्तों इस तंगी की वजह से गरीब साधु काम के सिलसिले में नगर की ओर चलता गया परंतु उसे कोई काम भी नहीं मिला फिर एक दिन की बात है साधु अंगद नगर के मंदिर के चोरह पर रातरी होने कारण सो गया लेकिन ठकान के कारण वह सुभा बहुत देर तक सोया और उसके सपने में एक नगर से कई मीलों दूर एक तालाब दिखता है और वह तालाब एक जादूई तालाब है अगर उस तालाब के निकट जाकर आप कुछ भी मांगोगे तो वह तालाब आपको लाकर देगा दोस्तों जब अंगद जग उठा उसे वह सपना सच लगा और वह नगर से कई मीलों दूर तालाब की ओर जाने लगता है और तालाब के निकट जाकर उस तालाब से विंती करने लगता है और फिर कुछ समय बाद उस तालाब के अंदर से एक देवता प्रकट होते हैं और फिर देवता प्रकट होते ही वह साधु अंगद उस देवता को अपनी पूरी बाते बताता है अपने पूरे जीवन में आर्थिक तंगी या चल रही होती है तालाब के देवता उसकी बातों को सुनकर भावुक हो जाते हैं और तालाब में से मैं प्रकट हुए देवता साधु अंगद को एक शंक देते हैं और कहते हैं कि ये जादू मैं तुम्हें शंक देता हूँ और इस शंख को तुम अपने घर में ले जाकर इसे जो भी मांगोगे तुम्हें दे देगा परन्तु ये शंख तुम्हें हर दिन केवल पांच सुवर्ण मुद्राय से ज्यादा नहीं देगा। के समय चलना मतलब शैतान का काम होता है। इसलिए मुझे आप कहीं न कहीं रुप जाना ही चाहिए। विश्राम करना चाहिए फिर जैसे ही अंगद देखता है तो उसे एक पास में ही एक हवेली दिखाई देती है। दोस्तों वो हवेली एक जमीनदार की होती है और फिर उस ह हवेली का मालिक जमीनदार आता है और जमीनदार अपने घर के मुख्यदवार पर साधु को देखकर बहुत प्रसन होता है और उनका आशिरवाद प्राप्त करता है। उसके बाद में अंगद साधु महाराज उस जमीनदार से कहते हैं कि जमीनदार जी मैं बहुत दूर से आया हूँ और मुझे बहुत दूर जाना है। इसलिए अभी रातरी बहुत हो चुकी है, तो मैं आप से यह बिंती करता हूँ कि आज रात मुझे यहां रुकने दीजिए, सुबह होते ही मैं यहां से निकल जाऊंगा। मीना साधु को अंदर बुला लेता है। उसी समय साधु अंगत को यह महसूस होता है कि जमीनदार की पत्नी मीना का चाल चलन ठीक नहीं है। और उसके बावजूर जमीनदार रमेश और उसकी पत्नी उस साधु अंगत की खूब सेवा करने लगते हैं और जैसे ही रातरी होने लगती है तो साधू जमीनदार से कहता है कि जमीनदार जी अभी शाम हो रही है और मुझे पूजा करनी है तो मैं आप से बींती करता हूँ कि आप मुझे पूजा के लिए थोड़े से फूल ला कर दीजिये। शंक का प्रयोग करूँ। क्या सच में ये सुवर्ण मुदराय देता है। साधू अंगद अपने कक्ष से बाहर जाकर देखता है कि जमीनदार रमेश और उसकी पत्नी मीना बाहर चुपके से देख न ले। फिर साधू शंक का प्रयोग करता है तो उसे वह शंक पांच सुव मुदराय देता है। ये सारी घटना को वह जमीनदार रमेश और जमीनदार की पत्नी मीना दोनों ही चुपकर देख रहे होते हैं। उसके बाद में जमीनदार सोचने लगता है कि जब ये साधू हमारे घर में पहली बार यह कक्ष में आये थे और जब इन्होंने इस शंक क बहुत संभाल कर रखा था। तभी मैं समझ गया था कि कुछ ना कुछ तो खास बात है इस शंक की। दोस्तों उसके बाद में वो जमीनदार के मन में लालच आ गया था और जमीनदार सोचने लगता है कि आज कैसे भी करके मुझे इस शंक को प्राप्त करना है। अगर ये शंक मुझे प्राप्त हो जाएगा तो मैं बहुत बड़ा आदमी बन जाओंगा। इस पूरे नगर में सबसे अमीर आदमी बन जाओंगा। उसके बाद में वह जमीनदार रमेश उस साधु अंगत को फूल लाकर देता है और साधु पूजा करता है और फिर साधु को अपना एक साधा शंक लेता है यानि कि एक साधारन सा लेकिन उसी जादुई शंक जैसा दिखने वाला शंक लेता है। उसे साधु के सिरहाने रखकर और उस साधु के चमतकारी शंक को हासिल कर लेता है। जैसे ही सुभा का समय होता है तो साधु अपना शंक समझ कर उस जमीनदार के घर से अपने नगर की ओर बढ़ने लगता है और फिर अपने घर में जाकर अपनी पत्नी के पास जाता है और पत्नी मंगला के पास जाकर बहुत प्रसन्न होने लगता है और दोस्तों उधर वो जमीनदार और उसकी पत्नी अपने छल से उस जादूई शंख को प दोस्तों, उधर वो गरीब साधु अपनी पत्नी को सारी बाते बताता है, और फिर उस गरीब साधु अंगत की पत्नी मंगला. साधु से कहती है कि अगर ऐसी बात है, तो जरा मुझे बताओ सच में ये क्या सुवर्ण मुदराय देता है. तो जैसे ही वो साधु अंगद उस शंक से मुदराय मांगने लगता है, तो उसे वो कुछ भी नहीं देता है, क्योंकि उस जमीनदार ने उसे साधु के जादुई शंक से उस साधारन शंक को बदल दिया था. दोस्तों यहां जब वह साधु उस शंक से पैसे मांगता है, तो उसे कुछ भी नहीं देता है, और जब दूसरी और वे जमीनदार उस शंक की पूजा करता है, शंक से धन मांगता है, तो उस जमीनदार को खूब धन मिलने लगता है. उसके बाद में साधु अंगद उस शंख को बजा बजा कर परेशान हो जाता है फिर साधु अंगद सोचने लगता है कि हो ना हो मुझे इस तालाब के देवता ने बेवकूफ बनाया है उसके बाद अंगद फिर वह साधारन शंक को लेकर फिर से उस तालाब के निकट जाता है और तालाब के पास जाकर फिर से उस देवता को अभिवादन करता है और उनकी पूजा करके देवता को प्रसन करने की कोशिश करता है और फिर कुछ समय बाद फिर से वह तालाब का देवता प्रकट होता है देवता प्रकट होने के बाद में उसे कहते हैं कि क्या हुआ साधु आज तुमने मुझे फिर से क्यों याद किया है साधु अंगद उस तालाब के देवता से कहता है कि हे भगवान आपने मुझे बेवकूफ बनाया है क्योंकि आपने जो मुझे शंक दिया था वो बिलकुल भी काम नहीं करता है और आपने मुझे इस बात का दावा दिया था कि इस शंक से तुम जितना धन मांगोगे उतना धन तुम्हें देगा परन्तु यह तो मुझे एक भी सुवर्ण मुद्रा नहीं दे रहा है उसके बाद में साधु की इस बात को सुनकर वह तालाब का देवता समझ जाता है कि हो नहो इस साधु के साथ किसी न किसी प्रकार का छल हुआ है तो फिर से तालाब का देवता साधु से कहते हैं कि ये साधु अंगद अगर ऐसी बात है तो मैं तुमसे कुछ पूछता हूँ तो उसका सही सही और सटीक जवाब देना होगा उसके बाद में तालाब के देवता साधु से कहता है कि ये साधु महाराज तुम मुझे बताओ कि जब मैंने तुम्हें भी चमतकारिक शंक दिया था उसके बाद में तुम क्या अपने सीधा घर गए थे, या फिर बीच कही रुके थे, या तुम्हे कोई मिल गया था, या फिर तुम किसी के यहां रुके थे, फिर साधु अंगत तालाब के देवता से कहता है कि हे भगवान जिससमें आपने मुझे शंक दिया था तो मैं एक ज तालाब के देवता मन ही मनहंसने लगते हैं, और फिर इस साधु से कहता है कि हे साधु आज मैं तुम है और एक शंक देता हूँ जो पुराने वाले शंक से भी बहतर है, तुम इस शंक को अपने साथ लेकर जाओ और उसे ही जमीनदार के घर रात्री में ठहरो, क्योंकि उस जमीनदार ने तुम्हारे इस चमतकारिक शंक को चुराया है, ये कहते ही मैं साधु समझ जाता है, और उसके बाद में बस तो वहां से चलने लगता है, और उस जमीनदार के घर पहुँचकर फिर से उस जमीनदार के मुख्य द्वार पर जाकर दर्वाजे को बचाने लगत और जैसे ही वो जमीनदार निकल कर आता है, तो साधु फिर से उस दिन की तरहे रात्री के लिए वहाँ पर रुकने का बिंती करने लगता है। साधु उसे देख कर समझ चुका था कि उसकी पत्नी का चाल चलन ठीक नहीं और अगर मैं इसका फाइदा उठा कर अपने शंख को प्राप्त कर लूँ तो ठीक रहेगा। साधु कहता है कि अभी मैं कुछ समय बाद पूजा करने वाला हूँ तो पूजा के समय तुम्हारे पती को मेरे पास बिठाना है। उसके बाद फिर कुछ क्षन बाद जब वह साधु पूजा करने लगता है तो उसकी पूजा करते समय में जमीनदार उस साधु के पास जाकर बैठ जाता है। और फिर साधु जब उस तालाब के देवता के द्वारा दिये गए बड़े शंक को निकाल कर उस शंक से कहता है कि मुझे पांच सुवर्ण मुद्राय चाहिए तो वह शंक कहता है कि पांच क्यों? दस मांगो दोस्तों फिर दस सुवर्ण मुद्राय मांगता है तो कहता है कि दस क्यों? बीस मांगो फिर वो बीस सुवर्ण मुद्राय मांगता है तो शंक कहता है कि बीस ही क्यों? चालीस सुवर्ण मुद्राय मांगो इस प्रकार जब वह साधु शंक से कुछ भी मांगता तो शंक उस संख्या को बढ़ा कर मांगने को कहता फिर साधु उस शंक से कहता है कि चलो अभी मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं कल अपने घर जाकर मांग लूँगा उसके बाद में मैं जमीनदार इस पूरी घटना को वहीं पर बैठे-बैठे देखता है तो जमीनदार सोचने लगता है कि अरे ये शंक तो उस पुराने वाले शंक से भी ज्यादा चमतकारिक है क्योंकि वह शंक तो केवल एक दिन में पांच सुवर्ण मुद्राय ही देता है और यह शंक एक दिन में बीस सुवर्ण मुद्राय मांगने को कहें तो चालीस को कहता है फिर इस बड़े शंक को देखकर उस जमीनदार के मन में लालच पैदा हो जाता है और जैसे ही रात्री का समय होता है, वे जमीनदार उस पहले वाले शंख को उठाता है, और उस साधु के पास जाकर उस बड़े शंख को उठाकर उसके पास पुराने वाले शंख को रख देता है, और बड़े शंख को उठाकर अपने घर में छुपा देता है, जैसे ही सुभा का समय होता है तो वे साथ अपने उस असली पुराने देने वाले शंक को उठा लेता है और समझ जाता है कि जो होना था वो हो गया है और उस पांच सुवर्ण मुद्राय देने वाले शंक को उठा कर मनही मनहस्ता हुआ अपने घर आ जाता है घर जाकर अपनी पत्नी से कहता है कि भाग्यवान आज मैं एकदम असली और चमतकारिक शंक लेकर आया हूँ उसके बाद में जैसे ही वह साधु अंगद उस शंक को वहाँ पर पत्नी मंगला के पास जाकर बजाता है तो वह शंक वास्तव में पांच सुवर्ण मुद्राय देने लगता है और जब उधर जमीनदार उस साधु से बड़े शंक को चोरी कर खुशी होता है जब उस शंक को बजाता है तो उसे दस सुवर्ण मुद्राय मांगने को कहता है तो वो शंक जमीनदार से कहता है कि दस क्यों बीस मांगो जब बीस मांगने को कहता है तो शंक कहता है कि 20 क्यों? 40 मांग और जब 40 मांगने को कहता है तो शंक कहता है कि 40 क्यों? 80 मांगो दोस्तों इस प्रकार में जमीनदार मांगता मांगता ठक जाता है और शंक जितनी भी संख्या जमीनदार को बोलता उसे बढ़ा कर बोलने को कहता और उसके बाद में वह जमीनदार समझ जाता है कि हूँ ना हो, यह उसी साधु का कोई कर्तूत है, उसी ने मुझे बेवकूफ बनाया है दोस्तों उसके बाद में, फिर उस जमीनदार की पतनी जमीनदार के पास आती है और जमीनदार से कहती है कि आपकी लालच के कारण या आपके हाथों से मैं पांच सुवर्ण मुद्राय देने वाला भी जा चुका है। उसके बाद में मैं जमीनदार बहुत दुखी होता है। और इस बात को समझ जाता है कि जीवन में कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। दोस्तों इस कहानी में केवल उस जमीनदार रमेश का ही दोश नहीं है। उसकी पत्नी मीना का भी दोश है। क्योंकि उसकी पत्नी को अपने पती वर्ता होने का वरत नहीं तोड़ना चाहिए और अपने पती होने के बावजूद भी उस साधू के प्रेम में नहीं पढ़ना चाहिए वह जमीनदार रमेश की पतनी मीना उस साधू अंगत की माया भी प्रेम में पढ़कर उसे सारी बाते बता देती है और उसकी पतनी मीना की मदद लेकर वह सादू अंगद उस जमीनदार रमेश को वेवकूफ बनाया गया परंतु दोस्तों इन पाँच प्रकार की स्त्रियों पर कभी भी भूल कर भरोसा नहीं करना चाहिए अगर आप इन पाँच प्रकार की स्त्रियों पर भरोसा करते हैं, तो आपकी हालत उसी तरह हो जाएगी जीस तरह इस जमीनदार की हुई थी, दोस्तों पहली कभी भी पूजा पाथ ना करने वाली स्त्रिय पर पूनता से भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि जो मनुष्य पूजा पाथ ना करने वाली स्त्रिय पर भरोसा करता है, वो हमेशा कही ना कही धोखा खाता है क्योंकि जो स्त्रिय अपने कर्म धर्म पर विस्वाशन रखती हो या किसी देवी देवता को ना मानती हो, उसके होने से घर में अशान्ती रहती है यानि कि जो स्त्री किसी देवी देवता को न मान सके तो भला आपको क्या मानेगी? इसलिए कभी भी जो इस तरह पूजा पाठ ना करती हो उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए दोस्तों, दूसरी बार जो स्त्री दिखने में चरित रहीन जिसे स्त्री का चालचलन खराब हो उस स्त्री पर कभी भरोसा मत करना क्योंकि वह स्त्री भरोसे पात्र नहीं होती और उस पर भरोसा करते हैं तो हमेशा धोखा ही मिलता है फिर तीसरी बात ऐसी स्त्री पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए जो इस तरह आपके सामने होते हुए भी किसी अन्यपुरुष की बधाया करती और अन्यपुरुष की बाते करती ऐसी स्त्री पर कभी भी भरोसा नहीं करना चाहिए चोथी बात जो स्त्री मदिरा आदी का सेवन करती हो या फिर किसी भी प्रकार का नशा करती है उस स्त्री पर कभी भी भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर आप उस स्त्री पर भरोसा करोगे तो वह स्त्री आपको कभी भी मुसीबत में डाल सकती है और फिर ये पांचवी आखरी बात बात पर रोने वाली स्त्रियों पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि जो मनुष्य बात बात पर रोने वाली स्त्रियों पर भरोसा करता है फिर हमेशा से ही उस भरोसा में धोखा खाता है दोस्तों इस प्रकार इन पाँच प्रकार की स्त्रियों पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको एक ज्यानवर्धक और प्रेयनादायक कहानी पसंद आई होगी ये कहानी आपको कैसी लगी? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा